नमस्कार, आज हम लोग कोपल कक्षा पाँच जो बिहार बोर्ड का होगा पहला पाठ पढ़ेंगे, हिंद देश के निवासी, और यह रचना विनय चंद्र मोरगल्य जी की है। तो चलिए आपके सामने कविता का पाठ के साथ साथ इसका भावार्थ भी समझाते चलेंगे। हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। यहाँ पर कवि कहना चाह रहे हैं कि हम सब भारत के लोग एक हैं, हमारे रंग रूप वेश भाषा सब भिन्न है, तब भी हम क्या हैं, एक हैं, क्योंकि हम लोग भारत के संतान हैं। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारी प्यारी फूल गूथे माला में एक हैं। यहाँ पर कवि कहते हैं बेला गुलाब जूही चंपा और चमेली आदि मालाओं के गूंथने पर जो एक जाति और एक समाज में माला की शोभा बढ़ाता है वह फूल हैं हम, और वही सब एक हैं। हम भारत के क्या हैं, निवासी हैं। आगे है कोयल की कूक प्यारी, पपीहे की टेर प्यारी, गा रही तराना बुलबुल राग मगर एक है। यहाँ पर कवि कहते हैं कि कोयल की कूक प्यारी है, पपीहे की टेर प्यारी है, और बुलबुल की जो राग है अलग अलग है, लेकिन उन सभी का राग एक है। हमारी जाति धर्म विविधताएं, सामाजिक विविधताएं सब अलग हैं, तब भी हम भारत के वासी हैं। कह रहा है आगे कविता में कवि, गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्ण कावेरी, जाके मिल गए सागर में हुए सब एक हैं। इसका अर्थ होगा कि गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कावेरी आदि अलग अलग नदी बहती है, लेकिन अंत में वह सागर में ही मिलकर एक हो जाती है। हम लोग जाति धर्म सब अलग अलग है, पहनावा वेशभूषा सब अलग है, लेकिन हम सब क्या हैं, एक हैं।
आगे है, धर्म है अनेक जिसका सार वही है, पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं। यहाँ पर कवि कहते हैं हम धर्म अनेक हैं क्योंकि भारत विविधताओं का देश है और यहाँ आठ धर्मों के लोग निवास करते हैं, जिनका सार एक है, पथ अलग-अलग है, लेकिन हम सब एक हैं। हिंद देश के हम निवासी हैं, इसलिए यह कविता हमें देश प्रेम को जागृत करने के लिए कहती है। तो आज यह वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से देख रहे हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।